प्रदेश फर में बारिश आसमान से आफ़त बनकर बरस रही है शौकनगर में बारिश लगा तार जारी है सावन गाव के पास रिप्ता पर अधिक पाणी होने से कार बह गई और बता दें कि कार में पांच लोग सवार थे जिसमें पाणी में डूपने से एक की दुखदु प्रिजेंदर सिंग है जो महीदपूर के सरपंच S.G.E.R.F. के जवानू ने रेस्क्यू कर तिन लोगों को बचा लिया और भुपाल से लोटते समीर आत्मी ये हादसा हुआ आज हमारे छेतर में एक बहुत ही बड़ी दुखत गटना गटी है हमारे कुछ साथी रखबंची समाज के वोपाल से किसी कारी करम में गए थे रात को वापिस जबा रहे थे तो एक नाले के पास उनकी गाड़ी पानी के तेज बहाव में बह गई बाद उनके उपर जिसमे और जैसे ही पता लगा सब लोग पहुँचे तो उनको किसी तरह तीन लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया पर दो लोग लापता थे उनमें से एक व्यक्ति की जो है डेड बोडी प्राप्त हो गई है और एक व्यक्ति अभी भी लापता है तो बहुत ही दुखत गटना गट कि मेरा आपके माध्यम से सभी लोगों से अपील है कि बारिष का मौसम है तो जहां भी बारिष तेज हो रहिए किसी भी नाले पर अगर पानी ऊपर से जा रहा है और फान पर है अगर अगर कोई भी नदी नाला तो करपया उस से के उपर से बहां ना निकालें क्योंकि तो मेरी सबी से अपील है कि अभी बारिश का मौसम है और काफी तेज बारिश 4-5 दिन से चली रही है पूरे छेत्र में तो किसी भी नाले पे अगर पानी का तेज बहाव है तो कृपया उसके उपर से ना निकलें प्रसासन भी ये हिदायत आपको दे रहा है मेरी भी आप सब सक्षित रखें और किसी भी नाले पे अगर पानी का तेज बहाव है तो उसके उपर से किसी भी बहान को या स्वेम ना निकलें